हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम S M L I Isuzu के क्यू थ्री के नंबर के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको S M L Isuzu के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में जो रेवेन्यू का नंबर है वो सेवन परसेंटेज से बड़ा है और ये नंबर आया है 249 करोड़ पे। और पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में लॉस का नंबर भी चार करोड़ से कम हुआ है और ये नंबर 25 करोड़ पे आया है। तो देखा जाए तो धीरे धीरे लॉस का नंबर कम हो रहा है और जो मेन जो रेवेन्यू यानी कि जो सेल्स का नंबर है वो भी हमें लगातार ग्रो होता हुआ नजर आ रहा है। अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो जो रेवेन्यू का नंबर है वो 36 परसेंटेज से बढ़ा है। तो रेवेन्यू ग्रोथ के नंबर में यहाँ पे कोई इशू नहीं है, लेकिन जो लॉस का नंबर है वो यहाँ पे सिर्फ एक करोड़ से हमें कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो यहाँ पे मार्केट इस क्वार्टर में खास करके ये जो पर्टिकुलर क्वार्टर है यहाँ पे कम से कम थोड़ा बहुत प्रॉफिट यहाँ पे मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था, तो वो यहाँ पे इनकी तरफ से डिलीवर नहीं हुआ है, तो डेफिनेटली मार्केट इससे नेगेटिव वे में लेगा। तो देखिए, सबसे बड़ा वेल्थ डिस्ट्रॉयर ये स्टॉक रहा है। अगर हम ऑल टाइम हाई से बात करेंगे तो मोर देन 50% से भी ज़्यादा ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से अभी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो देखिए, जो चीज़ें यहाँ पे बैड हो रही हैं तो वो ऑलरेडी फैक्टर इन है, लेकिन उसके अलावा अगर हम देखेंगे जो सेल्स का नंबर है वो काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो रहा है। तो जो प्राइस टू सेल्स रेशियो वाला नंबर है वो यहाँ पे वन के नीचे है, तो वो इतना ज़्यादा करेक्शन मैं एक्सपेक्ट यहाँ पे नहीं करूँगा। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो प्रॉफिट रही बात प्रॉफिटेबिलिटी की, तो डिमांड काफ़ी अच्छी है, खास करके इंडियन इकोनॉमी हो या ग्लोबली, तो वहाँ पे भी इनकी जो डिमांड है वो काफ़ी अच्छी है। तो आने वाले टाइम पे मेरे ख्याल से ये कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाएगी। तो अभी लॉन्ग टर्म के लिए अवॉइड करना चाहिए, लेकिन शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर यहाँ पे करेक्शन होता है तो डेफिनेटली बाय करना चाहिए। तो दोस्तों, मैं होप करता हूँ कि S M L I Isuzu के क्यू थ्री के नंबर के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूँगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.